नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज चीमा साहब का वीडियो है भाई, Malaysian prime minister in India to get help from Modi to to be member of BRICS. ये वही Malaysia है ना जो भारत से पंगे चल रहे थे, मताहिर साहब, उनका भी कांड हुआ। अब देखिए आए हैं, भारत से हेल्प मांग रहे हैं। कहते हैं मजे की बात है यार, मलेशियन पीएम गिड़गिड़ा रहा है भारत के आगे कि भैया कुछ मदद कर दो, ब्रिक्स में शामिल करवा दो, क्योंकि उसे पता है कि ब्रिक्स क्या चीज है। <laughs> मैंने बोला ना, जियोपॉलिटिक्स बड़ी मजेदार होती है भाई साहब। जो जो कूदता है, हीरो बनता है, उन सबकी औकात पता चलती है। औकात मालदीव की भी पता चली, मुइज्जू को घुटने टेकने पड़े। ये जो खबर चल रही थी ना कि अट्ठाईस टापू भारत को मिल गए, वो उस लिहाज से मत देखिए कि भारत को दे दिए जी, नहीं, उन अट्ठाईस टापुओं पर भारत को काम करने के लिए मिला है। भारत के प्रोजेक्ट वहां पर सीवर लाइन और वाटर मैनेजमेंट का काम मिला है। वहां पर भारतीय काम करेंगे जाकर, भारतीय कंपनीज काम करेंगी, डेवलप करेंगे उन टापुओं को। मुइज्जू को झुकना पड़ा है ना। <laughs> मलेशियन पीएम भी झुक गए। क्या कहें, झुकना तो चाइना को भी पड़ा है। आप जाकर चाइना के जो एम्बेसडर हैं भारत में, उनके पिछले एक महीने दो महीने के ट्वीट्स पढ़िए, बस आपको समझ में आएगा कि चाइना की तरफ से क्या मैसेज भारत को दिया जा रहा है कि जी हम दोस्ती चाहते हैं, हमारे बड़े अच्छे संबंध हैं, पुरानी चीजें याद कर रहे हैं। क्यों ऐसे सुर क्यों बदल गए हैं? चलिए देखते हैं चीमा साहब क्या बता रहे हैं।
दोस्तों, Malaysia के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम भारत पहुंच रहे हैं और सुनने में आ रहा है कि जब से उन्होंने ऑफिस संभाला है दो हज़ार बीस में, वो पहली दफ़ा जो है वो India आ रहे हैं और वो India बेसिकली नरेंद्र मोदी से मदद लेने आ रहे हैं। वो किस चीज़ की मदद है उस और मैं आपको बात बताऊं कि दो हज़ार अठारह के अंदर मलेशियन प्राइम मिनिस्टर नजीब रज़ाक जो हैं वो India आए थे। बीच में थोड़ा अरसा जो है वो आ, Malaysia के आ, जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो जस्ट फॉरगेटिंग हिज नेम, वो आए थे और उन्होंने आके आ, वो ज़रा प्रो जिसे कहते हैं ना पाकिस्तान थे, तो वो इमरान खान साहब के बड़े फ़ैन थे। उन्होंने इमरान खान को बुलाया और इमरान खान साहब से उन्होंने जिसे कहते हैं ना ज़्यादा गपशप करते थे। बहरहाल अब ये जो मलेशियन वज़ीर आज़म हैं ये
बात तो आपने सही याद दिला दी, लेकिन उस गपशप का नतीजा कितना भयानक पाकिस्तान को उठाना पड़ा है, क्या चीमा साहब उस, उसके बारे में आपने नहीं बताया कि मलेशिया, टर्की और पाकिस्तान मिलकर एक एंटी सऊदिया ग्रुप बनाना चाहते थे, एंटी इस, उस ब्लॉक के खिलाफ जाना चाहते थे, और फिर पाकिस्तान को कितना बड़ा नुकसान हुआ। मलेशिया ने बुलाया था इमरान खान को कोई इस मीटिंग में शामिल होने के लिए, उसके बाद सऊदी प्रिंस का फ़ोन आया और इमरान को जे उन्होंने सुनाया और फिर इमरान डर के मारे गए नहीं। ये मैं नहीं कहता, तो उधर के ही पत्रकार लोग कहते हैं, सुनिए।
The Kuala Lumpur Summit of 2019. Mahathir Mohamad of Malaysia invited Turkey, Qatar, Pakistan, Indonesia, which combined form more than almost more than half of the ummah of this world. More than 500, 600, more than a billion actually population, if you consider Indonesia and then Pakistan. But he invited all those to a summit in Kuala Lumpur. The summit was clear. We are going to challenge Saudi Arabia's leadership of the Muslim world. We're not happy with what Bin Salman is doing. Bin Salman panicked to the extent that he calls Imran Khan, and he said, who's prime minister at the time, and says to him, Wallahi alladhi la ilaha illahu, if you go to this Kuala Lumpur summit, I will withdraw my investments from Pakistan, and the Pakistanis who live here sending remittances, I'll kick them out and send them back to Pakistan. Imran Khan pulls out.
तो मैंने सोचा कि अच्छा वक्त है, याद दिला दूं कि उसके बाद क्या हुआ था और फिर इंडिया ने मलेशिया की क्या बैंड बजाई, और आज जो है पाम ऑयल वाले एक्सपोर्ट में आपको पता ही है कि मलेशिया को कितना नुकसान उठाना पड़ा, हमने इंपोर्ट बंद कर दिया। और अब देखिए मलेशियन पीएम आए हुए हैं, ब्रिक्स में एंट्री चाहते हैं और <laughs> इंडिया की मदद चाहते हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं ना बेसिकली मलेशिया वाले। याद रखिए, भारत से जिसने जिसने पंगे लिए हैं उसको या तो झुकना पड़ा है, नहीं तो टूटना पड़ा है।
आए तो हैं इंडिया, किन इश्यूज़ पे बात करनी है, बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं। पहली बात तो ये है कि एक तरफ मलेशिया जो है वो ब्रिक्स का मेंबर बनना चाहता है, दूसरी तरफ जो है वो वो चाहता है कि भारत की हम इमदाद हासिल करें। सो इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि नरेंद्र मोदी उनको मदद दे देंगे। बहरहाल अनवर इब्राहिम जो हैं, he is a smart man, और स्मार्ट मैन इस सेंस में है कि वो इंडिया मलेशिया बायलैटरल टाइज़ को इम्प्रूव करना चाहते हैं और सिर्फ एक इंटरेक्शन, एक किस्म का कोई कोऑपरेशन नहीं, डिफरेंट सेक्टर्स में काम करना चाहते हैं। ज़रा इस चीज़ को समझिएगा कि और वो ये चीज़ है कि जो जो ग्लोबल साउथ है वो बेसिकली मुश्किल में है। एक तरफ चाइना है, एक तरफ अमेरिका है। जो मिडल पावर्स हैं लाइक इंडिया, ये बेसिकली ब्रीदिंग स्पेस प्रोवाइड करती हैं बहुत सारी डेवलपिंग नेशंस को, और Malaysia is one of those. अब मलेशिया भी जो है वो जिसे कहते हैं ना मल्टीपोलर प्लेटफॉर्म्स की तलाश में है, and BRICS is one of that platform.
अब ब्रिक्स आपको पता है एक लार्ज इकोनॉमिक ब्लॉक है। इंडिया, चाइना उसमें मौजूद हैं, रशिया उसमें मौजूद है, पाकिस्तान भी कोशिश कर रहा है। और लेकिन जो जिसे कहते हैं ना कि जो चीज़ या जो कुछ इंडिया इस सारी गेम में कर सकता है, उस उस गेम को सपोर्ट लेने के लिए मलेशिया इंडिया है। आपको पता है मलेशियन जो हैं वो चाहते थे कि ज़रा कश्मीर पे बात किया करते थे, तो इंडिया ने थोड़ा सा उनको स्नब किया और जो आई थिंक कोकोनट ऑयल है वो इन्होंने लेना बंद कर दिया।
क्या चीमा जी, कोकोनट ऑयल की बात कर रहे हैं आप? पाम ऑयल, पाम ट्री से जो ऑयल निकलता है, बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है मलेशिया।
मलेशिया से थोड़ा टफ टाइम दिया, आ, तो जिसे वो कहते हैं ना एक थोड़ा सा मुश्किल में डाला और बहुत सारी एक्सपोर्ट आती थी इंडिया में मलेशिया से इंडिया। सो अब सुनने में आया कि जो अनवर साहब हैं उन्होंने ये प्रायोरिटी रखी है कि हमें मलेशिया को ब्रिक्स के करीब होना है। अभी सुनने में आ रहा है कि कोई इतने क्लियर वो चीज़ें नहीं है, लेकिन मल्टीलैटरल फोरम्स का हिस्सा बनना सारे समझते हैं ज़रूरी है। और इस सिलसिले में चाइना भी ज़ाहिर बात है चाहेगा कि मलेशिया आए, लेकिन मलेशिया के अंदर भी लड़ाई है चाइना की कि चाइनीज़ बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं और कुछ ऐसे मलेशियन लीडर हैं जो चाहते थे कि चाइना जो है उसको इतना ना ज़्यादा स्पेस दी जाए, चाइना हाउसिंग सेक्टर में बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है, so on and so forth. So question ये है कि जिसे वो कहते हैं ना कि जो ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंदर इंडिया की अहमियत बढ़ती जा रही है एज एन एमर्जिंग पावर, जैसे मैं आपको कह रहा हूँ। सो इंडिया ने अगले दिन जैसे ग्लोबल साउथ की जो कॉन्फ्रेंस की, तो उसमें उन्होंने आपको याद है कि काफ़ी ममालिक को बुलाया। So as India is projecting promoting itself as a global south का लीडर के तौर पर और उनकी इकॉनमी के स्टैटिस्टिक्स और नंबर जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, इंडिया जो है वो uh, उसकी तरफ और ममालिक ने देखना शुरू कर दिया। सो, इसीलिए मलेशिया जो है वो भी uh, इंडिया के करीब आ रहा है। uh, एक तरफ हम देखते हैं कि डी डॉलराइजेशन की बात हो रही है, इंडिया तो डी डॉलराइजेशन की बात नहीं कर सकता। इंडिया कैन नॉट से कि हम येन को प्रमोट करेंगे, इंडिया नहीं कह सकता हम किसी और चीज़ को प्रमोट करेंगे, लेकिन India is working for the de dollarization और इंडिया इसलिए डी डॉलराइजेशन के ऊपर वर्क कर रहा है बिकॉज इंडिया को इस चीज़ का पता है कि हमारी इकॉनमी के ऊपर भी प्रेशर आता है। सो इंडिया हर मुल्क के साथ, जैसे इंडिया ने बहुत सारा जो तेल ख़रीदा है रशिया से, वो इंडियन करेंसी में ख़रीदा है। अब कई दफ़ा रशियंस भी परेशान हो जाते हैं कि हम क्या करें और क्या ना करें, क्योंकि डॉलर पे डिपेंडेंस जो है वो इंडिया ने कम कर कर रहा है। ये इंडिया की basically is a move to pressurize Americans.
देखें कैसे दोस्तियाँ भी चल रही हैं, दुश्मनियाँ भी चल रही हैं, एक दूसरे के साथ जपियाँ भी डाल रहे हैं, but they are working for their own national interest. आजकल अमेरिकन थोड़े खफा खफा इंडिया से, ठीक है, और वो खफा खफा इसीलिए हैं कि India is working on multiple fronts. अब जैसे ये Malaysia के जो वज़ीर आज़म आ रहे हैं, सुनने में आ रहा है कि बहुत सारे बायलैटरल एग्रीमेंट्स करने जा रहे हैं और बायलैटरल ट्रेड जो है, I am shocked to know this कि India Malaysia
देखिए, हमें भी ये पता है कि हमारे जो कदम हम उठा रहे हैं उससे अमेरिकन खफा होंगे, हम ये जानते हैं, फिर भी हमने ये कदम उठाए क्योंकि अमेरिका को भी पता होना चाहिए कि देखो इतना आसान नहीं है कि आप गुड्डी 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 करके और हमारे पीठ पीछे हमारे ही खिलाफ काम करने लगो। अब इसके लिए उन्होंने क्या किया, उनकी चाल क्या चली। अब देखिए, तेजस जो हमारा फाइटर जेट है उसके इंजन हमने जीई के लिए थे, उसकी डिलीवरी में देर करवा रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे एयरक्राफ्ट्स की डिलीवरी देर हो रही है। कोई बात नहीं, हम ये बात जानते थे और जानते हैं, जो उसका ऑल्टरनेट रास्ता निकाला जाएगा। बातचीत चल रही है, फ्रांस से भी बातचीत चल रही है, सैफरान से, रॉल्स रॉयस से भी बातचीत चल रही है जो ब्रिटिश हैं, तो उसका बैकअप निकल आएगा। कोई बात नहीं, दो चार छः महीने देरी होगी, दिक्कतें हम सहते आए हैं भाई, ठीक है। इसके अलावा हमारे अपाचे हेलीकॉप्टर्स की डिलीवरी में देरी कर रहे हैं, उसमें भी कुछ देरी हो रही है। हम सब ये बात जानते हैं, लेकिन हमने ये जानते बूझते ये कदम उठाया कि सामने वाला ये ना समझे कि हम कमजोर पड़ रहे हैं या तुम्हारे पर डिपेंडेंसी बढ़ रही है। ठीक है यार, देरी कर रहे हो, करो। कल को ये तो कहने को नहीं होगा जब डील हम कैंसिल कर देंगे, जब डील हम कैंसिल कर देंगे तब तो ये कहने को नहीं होगा ना कि भाई भारत की गलती थी, तुम डिलीवर नहीं किया तुमने टाइम पर। भारत में शतरंज का आविष्कार किया गया और शतरंज से ज्यादा बड़े रणनीति वाला गेम कोई नहीं, क्योंकि इसमें एक दो स्टेप की बात नहीं सोची जाती। इसमें सोचा जाता है कि अगली पचास चालें मैं चलूंगा तो अगली उन पचास चालों के पचास पचास ऑप्शन सामने वाला क्या हो सकता है। तो भारतीय शतरंज के गेम में बहुत माहिर है और राजनीति ही शतरंज के गेम जैसी है, याद रखिएगा। हमारी नीति है, शतरंज के गेम में वो नीति दिखती है। तो गेम वही ईजाद कर सकता है जिसके पास उतना बड़ा विजन हो, उतना बड़ा कैनवस हो, जिस पे वो इतनी चालें सोच सके एक साथ। तो इंडियंस बखूबी जानते हैं।
Malaysia की bilateral trade is about 43 billion dollar. Malaysia जो है वो इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है within ASEAN. Palm oil, coconut oil और पता नहीं कौन कौन सा ऑयल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की बहुत सारी प्रोडक्ट्स आती हैं, ठीक है जी। इंडियन टूरिस्ट बहुत बड़ी तादाद में जो है वो जाते हैं वहाँ पे, ठीक है जी। आ, सुनने में आ रहा है कि जो इंडियन टूरिस्ट जो है वो मलेशिया के अंदर इतनी बड़ी तादाद में गए हैं कि तकरीबन तकरीबन तीन सवा तीन लाख टूरिस्ट जो है वो अब इंडिया के मलेशिया में है। ये तकरीबन आज से पाँच साल पहले का फैस देखा जाए तो कहा जाता है कि तकरीबन डेढ़ सौ पौने दो सौ गुना ज़्यादा जो है वो फ़र्क पड़ा है। सो अब देखें कि अब जितनी भी बायलैटरल मीटिंग्स होंगी जो है और इंडियन इंडस्ट्री को विज़िट करेंगे और देखें जहाँ पे फॉक्सकॉन का लीडर आके फॉक्सकॉन का लीडर आके नरेंद्र मोदी साहब से जपियाँ डाल के फूल दे के चला जाए तो हर मुल्क के मुंह में पानी आता है, भाई हम इनके साथ क्या काम कर सकते हैं, कैसे काम कर सकते हैं। सो Malaysia जो है वो देख रहा है कि इंडिया का जो
जिन लोगों को फॉक्सकॉन के बारे में नहीं पता उन लोगों को मैं थोड़ी जानकारी देता हूँ। फॉक्सकॉन दुनिया की उन चुनिंदा कंपनीज में, उन बड़ी कंपनीज में शामिल हैं जो चिप बनाते हैं, ताइवानीज कंपनी। फॉक्सकॉन की एक फैक्ट्री यहाँ चलने लगी है, दूसरी फैक्ट्री के लिए बातचीत चल रही है और अब तक अब तक 10 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का बिजनेस यहाँ से हो चुका है, फॉक्सकॉन कर चुकी है। और फॉक्सकॉन फॉक्सकॉन ने अभी तक शायद 1.6 या 1.8, एग्जैक्ट डेटा याद नहीं है, इतने बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट कर चुका है फॉक्सकॉन। और शायद जहां तक मुझे याद आ रहा है, आ, मतलब खबरें मुझे मिली हैं कि फॉक्सकॉन मेरे होम स्टेट बिहार में वहां एक फैक्ट्री खोलने जा रहा है चिप मैन्युफैक्चरिंग की, वहां पे इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है बिहार में। अब खबर आ जाएगी। आप सोचिए कि फॉक्सकॉन क्या हस्ती है। फॉक्सकॉन तमिलनाडु गए तो वहां के स्टेट मिनिस्टर जो थे, शायद साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले, वो खुद गए रिसीव करने, खुद चला कर लेकर गए हैं गाड़ी ड्राइव करके। समझ रहे हैं? तो फॉक्सकॉन की अहमियत क्या है। फॉक्सकॉन ने चाइना में जो उसकी फैक्ट्री थी वहां पर चार लाख चाइनीज को उन्होंने रोजगार दिया था, चार लाख। सोचिए, वहां पर पूरा एक शहर बसाया था उन सब के लिए, वो बंद कर दिया उसने चाइना। ताइवान चाइना का लफड़ा चल रहा है और वो भारत में शिफ्ट हो रही चीजें। अभी मैं कहीं खबर पढ़ रहा था, स्क्रीनशॉट मिलेगा तो लगा दूंगा। फॉक्सकॉन में जो लोग काम करने वाले हैं उनके लिए घर तैयार किए गए हैं रहने के लिए, उनको फैसिलिटीज देने के लिए, शायद तमिलनाडु में, जहां तक मुझे याद आ रहा है। आप समझ रहे हैं? और आगे आने वाला वक्त सेमीकंडक्टर का है।
कुछ ही सालों में भारत 300 बिलियन डॉलर का बिजनेस सिर्फ सेमीकंडक्टर से करेगा। पाकिस्तानियों, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि एक और सेक्टर हमारा तुम्हारी पूरी जीडीपी से बड़ा हो जाएगा। और सेमीकंडक्टर के बिना आज की जिंदगी नहीं है। आपकी हर चीज में, आपकी बाइक में, आपके मोबाइल में, आपके रेफ्रिजरेटर में, आपके टीवी में, आपके गाड़ी में, आपके स्पेस शटल में, रॉकेट में, मिसाइलों में, हर सिस्टम में चिप चाहिए।
सेमीकंडक्टर सेक्टर है वो भी बड़ा प्रमोट हो रहा है। Malaysia भी अपनी जो सेमीकंडक्टर पॉलिसी है उसने रिसेंटली इंट्रोड्यूस कराई है। सो वो कहते हैं कि हमें भी India के साथ इस मामले में कोलैबोरेट करना है। देखिए यही वो चीज़ें हैं कि अगर आज पाकिस्तान और भारत का ट्रेड खुला होता तो हम बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ले सकते थे, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ले सकते थे, ठीक है। लेकिन हमने ये फैसला किया कि नहीं, हमने अपने लोगों को नहीं ओपन अप होने देना, तो ठीक है, कोई मसला नहीं, आप जिसे कहते हैं ना ये कर लें, ये आपकी चॉइस है। तो सो क्वेश्चन ये है कि for which I was very shocked, मेरा अपने क्लास फेलो भी एक दो गए हैं, कुछ और भी मैंने लोगों को देखा है, ठीक है ना जी। और एक तरफ हम ये देखते हैं कि जिसे कहेंगे ना कि मलेशियंस अपने आप को एक बड़ी इमर्जिंग इकॉनमी देख रहे हैं। अब सुनने में आ रहा है कि India की जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है वो तकरीबन नौ एक अरब डॉलर के करीब है और और इसी तरह तकरीबन आठ नौ परसेंट की ग्रोथ रेट पे वो चल रही है। सो Malaysia भी समझता है कि हम इसकी मार्केट में किस, किस तरह एंटर हो सकते हैं। बहरहाल ये तो ज़ाहिर बात है, बात की बात है, लेकिन Malaysia का एक ये भी है ना कि जो जिसे वो कहते हैं ना, India जो है वो आसियान की भी पा, साथ पार्टनरशिप है और अ, अ, मेरे ख़्याल से जो Malaysia है वो अगले साल उसके पास आसियान की चेयरमैनशिप भी आ रही है। सो ये जो Malaysia के पास अगर 2025 में आसियान की चेयरमैनशिप आती है तो ASEAN India free trade agreement और इस हवाले से भी काफ़ी काम हो चुका हुआ है। डिजिटल कनेक्टिविटी है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। सो मुझे ऐसा लगता है कि Malaysia जो है ना वो बड़ा रैशनल एक्टर है, बड़ी रैशनल चॉइस है और Malaysia जो है वो नहीं चाहता कि उसको लेबल किया जाए पाकिस्तान के साथ। माजी में हमने देखा है कि Malaysia ने पाकिस्तान के साथ अपने आप को लेगल लेबल किया, बड़ा कुछ हुआ। आ, लेकिन अब एक तरफ हम ये देखते हैं कि जो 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 मलेशियन लीडरशिप है वो उनके अंदर क्लैरिटी है और क्लैरिटी ये है कि हमने जैसे तैसे हमने आ, आ, India के करीब होना या उन ताकतों के करीब होना those who are growing. So Pakistan की तरफ कोई भी नहीं देखता, मालदीव्स भी क्या देखता है कि जी हम कहीं और जाके बैठेंगे। सो इट्स समथिंग जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है जो सिचुएशन है। आज आप देखें इंडिया के अंदर ऐसे जगमग हो रही है, नेपाल की वज़ीर ख़ारजा आई हुई है, जापान के फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर आए हैं, मलेशिया के वज़ीर आज़म आए हुए हैं। मतलब जिसਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤਰਥੱਲੀ ਮਚੀ ਪਈ है। इंडिया की जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है वो ਭੱਜਦੀ ਨੱਸਦੀ ਫਿਰਦੀ है, उनके प्रोटोकॉल वालों की तो दौड़ें लगी होंगे कि इधर जाएंगे, उधर भी लीडर आए ने, इधर भी लीडर आए ने। मतलब इट्स अनदर ठीक है। फिर मैं देख रहा था कि शायद लाइबेरिया के भी कोई वाइस प्रेसिडेंट आए हुए हैं। <laughs> मतलब मतलब India is getting so many globally जितने भी लीडरशिप है वो इंडिया आ रही है, भाग भाग के आ रही है। सो इट्स समथिंग जिसको पाकिस्तान को स्टडी करना चाहिए कि what is motivating and putting India in the center of the power. जिस जिस अंदाज से इंडिया अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहा है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। हमने ज़रा ज़्यादा ध्यान नहीं देते इन चीज़ों को, सो हमें उस चीज़ का नहीं पता। बहरहाल इंडिया के लिए मलेशिया जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने बताया पाम ऑयल का इंडिया ने थोड़ा सा या
चलिए छोड़िए, मोटा मोटी बातें समझ में आ गई, अब चीज़ें रिपीटेटिव हो रही हैं। पाकिस्तानियों के साथ दिक्कत यह है कि उन्हें अगर कोई चीज़ बताओ ना, और अगर कोई इंडियन बता रहा हो या इंडियन चीज़ कही जा रही हो, तो सबसे पहले नकारना, मतलब डिनाइल के मूड में होते हैं। दे ऑलवेज डिनाई, नहीं नहीं हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, हम भारत से आगे हैं, हम भारत से ऊपर हैं, हम नहीं मानते, वहां तो ऐसा है, वहां तो ऐसा है। आप लोग यही करते रह गए और हम ध्यान ही नहीं देते यार आपकी तरफ। क्या जरूरत है यार एक सड़े हुए मुल्क की तरफ ध्यान देने की क्या जरूरत है? एक सड़ा हुआ मुल्क जिसकी ना इकॉनमी ग्रो हो रही है, ना जहां के सोशल पैरामीटर्स पूरे हो रहे हैं, लोग देश छोड़कर भाग रहे हैं, ना इंडस्ट्रीज ग्रो कर रही है, ना कोई इन्वेंशन हो रही है, जहां पे फ्रॉड से काम चलाया जाता है। अभी मैं देख रहा था वो द ब्लैक होल करके है, उसमें आपके वो न्यूक्लियर साइंटिस्ट आए थे परवेज हुदबॉय, वो बता रहे थे कि कैसे क्वांटम कंप्यूटर पर पाकिस्तानियों को बेवकूफ बनाया जा रहा है, सिर्फ पैसा कमाया जा रहा है। सुनिए,
साबित कर दिया कि हमारी यूनिवर्सिटियां गल सड़ के ख़त्म हो गई हैं। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को, शर्म आनी चाहिए कि ऐसे फ्रॉड को इन्होंने जगह जगह बुलाया। तुम लोग जाहिल हो, जाहिल हो कि तुम्हें ये फ्रॉड नहीं पता चला। खुल्लम खुल्ला फ्रॉड। हाँ हाँ, best quantum scientist, San Francisco California. अच्छा ये देखिए category quantum computing and education, ऐसा तो कोई किसी ने सुना ही नहीं। केपीके गवर्नमेंट को शर्म से डूब मरना चाहिए। ये कैसे लोग हैं, तुम लोग झूठ पर झूठ पर झूठ बोले जा रहे हो। उधर चीफ मिनिस्टर ऐसे मुस्कुरा रहा है, उसके जो आसपास हवारी हैं वो कैसे बाछें खोलकर हंस रहे हैं। शर्म करो तीनों चारों। फीस स्ट्रक्चर बता दिया। <laughs> Introduction to quantum. Quantum? What is that? Introduction to quantum. और आगे, हा हा, लुक एट दिस। अच्छा देखिए, जब आपको क्रेडिबिलिटी अपनी बनानी होती है ना, तो आपको दिखाना होता है कि गोरे हमारे साथ हैं। और क्या प्यारी गोरी शक्ल इसकी, अरे देखकर तो हर एक जो है वो ऐसी यूनिवर्सिटी में जाना चाहेगा। मैं पढ़ के सुनाता हूँ, पीछे जो लोग हैं वो शायद ना पढ़ सकें। In a remarkable convergence of global scientific minds, Doctor Sandra Julian, the distinguished head of quantum, the distinguished head of quantum. <laughs> Can you imagine that? Distinguished head of quantum. At the Center of Excellence for Technology Quantum and AI in Pakistan graced the Quantum Summit 23 held in the United States. Her presence and insights वगैरह। अच्छा, तो अब आपके पास, जिन जिन के पास स्मार्टफोन है, आप जाकर इस एड्रेस, इस यूआरएल पर क्लिक करें तो this will take you to stock photos. तो कहीं से ये फोटो उठाकर उसने ये नीचे लिख दिया कि ये हमारी फैकल्टी मेंबर है। And well, what could make this more credible? हाँ, आखिर गोरे जब आ जाते हैं तो फिर तो ये चीज़ तो सही होगी ही होगी।
ये तो हाल है आप लोगों का। आप लोग फ्रॉड करने में नंबर वन है और फ्रॉड से डेवलपमेंट नहीं होती, फ्रॉड से एजुकेशन आगे नहीं बढ़ती है, फ्रॉड से माइंड जो है वो ब्राइट नहीं होते। आपके डीएनए में फ्रॉड घुस चुका है, बेईमानी आपके डीएनए में है, लालच आपके डीएनए में। आप लोग मानने को तैयार नहीं है कि आप लोग ये गलती कर रहे हैं। आप लोग हर चीज को इस्लाम से जोड़ लेते हैं। सबसे बड़ी गलती ये है। आप लोग नहीं मानना मत मानो यार, हमारे लिए तो बेहतर है यार, हमारे लिए तो बेहतर है। पाकिस्तान जितना फिसड्डी रहेगा, पाकिस्तान जितना गंवार रहेगा, आसपास के मुल्कों के लिए बहुत बेहतर रहेगा, क्योंकि आप लोगों को उसी में मजा आता है। भारत किस सेक्टर में काम नहीं कर रहा? सबसे बड़ा सेक्टर आने वाले वक्त में सेमीकंडक्टर का होने वाला है, और मैं ये बात पिछले एक डेढ़ साल से दो साल से कह रहा हूं। आप देखिए हमने दो साल में कितनी ग्रोथ कर ली है सेमीकंडक्टर में।
ऐसे ही ग्रोथ नहीं है। अगर आईएमएफ ये कहता है कि दो मतलब 23 साल में भारत 55 ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बन जाएगा, तो वो यूं ही तो नहीं कह रहा, हवा में तो बात नहीं उड़ा रहा। वो वो चीजों को भारत में होते हुए देख रहा है, वो देख रहा है कि भारत किस तेजी से किस सेक्टर में काम कर रहा है और इसके इस सेक्टर का प्रोजेक्शन क्या कहता है, और हम करके दिखाएंगे। पाकिस्तानियों का दिमाग, मैं फिर कहूंगा, वो फिर रिपोर्ट लाऊंगा, मैं फिर कह दे रहा हूं, कजन मैरिजेस करके आईक्यू लेवल 70% से नीचे जा चुका है। और ये साइंटिफिक research कहती है, ये मैं नहीं कह रहा। और अगर मैं कजन मैरिजेस पर सवाल उठा रहा हूं तो ये मैं भी नहीं उठा रहा, पाकिस्तान के भीतर सवाल उठते हैं, पाकिस्तानी बात करते हैं, मैं बात नहीं करता। Pakistani media में इस पर चर्चा हो रही है, पाकिस्तानी एक्सपर्ट इस पर बात कर रहे हैं, पाकिस्तानी डॉक्टर्स, research साइंटिस्ट सब ये बात कर रहे हैं कि कजन मैरिज से प्रॉब्लम हो रही है। सुनिए।
तो हम ये जो सुनते हैं कि कज़न मैरिज, आप तो खुद डॉक्टर हैं, तो इसको ज़रा मेडिकली आप किस तरह देखते हैं?
जी। जी हाँ, ये बात तो सही है कि कज़न मैरिजेज़ में जो आपके जीन्स हैं वो वही रिपीट होते रहते हैं। ख़ास तौर पर ये बात वहाँ भी बहुत एहतियात करनी चाहिए अगर फैमिली में कुछ बीमारियाँ चल रही हों, ख़ास तौर पे थैलेसीमिया हो किसी को, तो थैलेसीमिया अगर फैमिली में हो फिर तो बहुत ज़रूरी है कि हमें उनकी जेनेटिक मैपिंग करके फिर शादी करनी चाहिए।
जी, जी। अच्छा। हुँ।
और इसी तरह कुछ और बीमारियाँ भी हैं जो फैमिली में रन करती हैं।
हुँ, हुँ।
तो मेरे जो बेटों की शादी हुई है वो बिल्कुल आउट ऑफ फैमिली हुई है। कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनमें बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है।
हाँ, उस सूरत में।
कुछ कैंसर भी है जो फैमिली में रन करते हैं, बाज़ औक़ात दिल की बीमारियां भी फैमिली में रन करती हैं।
हुँ।
एक research भी है कि आपकी जो कज़न मैरिजेज़ हैं, इसमें स्पेशली जो फर्स्ट कज़न है उसमें अगर आप शादी करते हैं तो आपके काफ़ी सारे जैसे मूड डिसऑर्डर्स हैं, बाइपोलर है, डिप्रेशन के केसेस ज़्यादा आते हैं जो कज़न मैरिजेज़ में डिप्रेसिव ज़्यादा होते हैं। तो ये भी है कि कज़न मैरिजेज़ में और जेनेटिक जेनेटिक डिसऑर्डर्स भी होते हैं, जो पर्सनालिटी ट्रेट्स हैं ना, ये थर्ड जनरेशन में पास ऑन होते हैं।
ये तो नॉर्मल शादियों में भी होता है।
डीएनए में अगर ख़राबी आ गई तो उसमें कोई तब्दीली नहीं कर सकता।
अच्छा, अब जो
नहीं हो सकती, हाँ हाँ हाँ।
ठीक है, तो वो उसमें आ जाता है एलएसडी।
फर्स्ट कजन है
एल अच्छा,
एलएसडी, ठीक है,
और इसके ऊपर अभी काफ़ी ज़्यादा बात हो रही है। हमारे पास सिंध में भी ऐसा केसेस आए हैं जो फैमिली कज़न्स मैरिजेस की वजह से आठ बच्चे हैं तो आठ के आठ ही इस बीमारी के शिकार हैं। तो ये चीज़ है कि इसके ऊपर कज़न मैरिजेस के जो ये लेटर ऑन जेनेटिक जो डिसऑर्डर सामने आ रहे हैं, हम ये नहीं कह सकते कि सब में ही होते हैं, किसी में नहीं होते, लेकिन हाँ।
ठीक है।
चांसेस है।
बाकी जिसको जो मानना है मानता रहे। मैंने तो रिपोर्ट लेकर रखी है, आप लोग गूगल पे सर्च करिए, किसी दिन रिपोर्ट पढ़ के बताऊंगा मैं। विश्वास करना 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 आपके ऊपर है। ये किसी इंडियन की research नहीं, ये पाकिस्तानी बात कर रहे हैं, पाकिस्तान में research हो रही है, पाकिस्तान की फाइंडिंग्स हैं, मुसलमानों की फाइंडिंग्स हैं। ना कोई हिंदू कर रहा है, ना कोई यहूदी कर रहा है, ना कोई क्रिश्चियन कर रहा है, ना कोई इंडियन कर रहा है। उसके बाद भी अगर आप नहीं मानेंगे, वेल इनफ यार, हम तो चाहते हैं कि आप कुछ भी ना माने। <laughs> comment करके आप बताएं दोस्तों क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।